ओम शान्ती आज है तो नवंबर दो हजार इक्किस की साकार मुरली आए सुनते हैं बाबा के महवाक्यों को मीठे बच्चे तुम्हें मनसा वाच्चा कर्मना एक्यूरेट बढ़ना है क्यूंकि तुम देवताओं से भी उच ब्राहमन रोटी हो प्रैश्न सबसे गुप्त और महीन बात कौन सी है जो बच्चे भी मुश्किल ही समझ सकते हैं उत्तर शिप बाबा और ब्रम्हा बाबा का भेद समझना यहाँ सबसे गुप्त और महीन बात है इसमें कई बच्चे मूझ जाते हैं यह राज सोयम बाप बतलाते हैं कि मैं सवेरे सवेरे इस तन द्वारा तुम बच्चों को पढ़ाता हूँ, बाकी ऐसे नहीं कि मैं कोई सारा दिन इन पर सवारी करता हूँ ओम श्यांती, रुहानी बाप रुहानी बच्चों को समझाते हैं, बच्चे कौन हैं ब्रह्मन, यह कभी भूलो मत की हम ब्रह्मन हैं, देवता बनने वाले हैं, वर्नों को भी याद करना होता है, यहां तुम आपस में ब्रह्मन ही ब्रह्मन हो, ब्रह्मनों को बेहद का बाप पढ़ाते हैं, यह ब्रम्हा नहीं पढ़ाते हैं, शिव बाबा पढ़ाते हैं, ब्रम्हा द्वारा ब्रहमनों को ही पढ़ाते हैं, शुद्र से ब्रहमन बनने बिना देवता बन नहीं सकते, वर्सा तो शिव बाबा से मिलता है, शिव बाबा तो सभी का बाप है, इस ब्रम्ह को ग्रेंड फादर कहा जाता है लौकिक बाप तो सबको होते ही हैं पार लौकिक बाप को भक्ति मार्ग में याद करते हैं अब तुम बच्चे समझते हो यहाँ अलौकिक बाप है जो इसको कोई नहीं जानते हैं भल ब्रम्हा का मंदिर है यहां भी प्रचापिता आदिदेव का मंदिर है। उनको महावीर भी कहते हैं, कोई दिल वाला भी कहते हैं। प्रन्तु वास्त में दिल लेने वाला है शिबाबा, ना कि ब्रम्हां, सभी आत्माओं को सदा सुखी करने वाला, खुशी देने वाला एक ही बाप है। यहाँ भी सिर्फ तुम बच्चे ही जानते हो दुनिया में तो मनुश्य कुछ भी नहीं जानते हम ब्रहमन ही शिबाबा से वर्सा ले रहे हैं तुम भी घड़ी घड़ी भूल चाते हो याद है बड़ी सहज योग अक्षर सन्यासियों ने रखा है तुम तो बाप को याद करते हो योग तो कौमन अक्षर है इनको योग आ आपको याद करना हम ब्रहमन हैं दादे से वर्सा लेते हैं ब्रहमा द्वारा इसलिए शिबाबा कहते हैं जितना हो सके याद करते रहो जित्तर भी भल याद रखो याद तो रहेगी हम ब्रहमन हैं बाप से वर्सा लेते हैं ब्रहमन कब अपनी जाती को भूलते हैं क्या त ब्रहमन तो देवताओं से भी उंच है क्योंकि तुम ब्रहमन नौलेज़फुल हो भगवान को जानी जाननहार कहते है न इसका अर्थ यहाँ नहीं कि सबके दिल में क्या है वहाँ बैठ देखता है नहीं उनको स्रिस्टी के आदी मध्यांत की नौलेज है वहाँ बीज बढ़ के आदी मध्यांत को जानते हैं तो ऐसे बाप को बहुत बहुत याद करना है इनकी आत्मा भी उस बाप को याद करती है वहाँ बाप कहते हैं यह ब्रहमा भी मुझे याद करेंगे तब यह पद पाएंगे तुम भी याद करेंगे तो पद पाएंगे पहले पहले त तुम बिना शरीर आशरीरी आये थी, फिर आशरीरी बन कर वापिस जाना है, और सब देह के संबंध ही तुमको दुख देने वाले हैं, उनको क्यों याद करते हो, जबकि मैं तुमको मिला हूँ, मैं तुमको नई दुनिया में ले जाने आया हूँ, वहां कोई दुख नहीं, वहाँ है दैवी संबंध, यहां पहले दुख होता है, स्त्री और पूरुष के संबंध में क्योंकि विकारी बनते हैं, तुमको मैं अब उस दुनिया के लायक बनाता हूं, जहां विकार की बात ही नहीं रहती, यहां काम महाशत्रु गाया हुआ है, जो आदी मध्यांत मूत के लिए ऐसे नहीं कहेंगे कि यहां आदी मध्यांत दुख देते हैं, नहीं काम को जीतना है, वही आदी मध्यांत दुख देते हैं, पतित बनाते हैं, पतित अक्षर विकार पर पड़ता है, इस दुश्मन पर जीत पानी है, तुम जानते हो हम सत्यों के देवी देव बन रहे हैं जब तक यहां निश्य नहीं तब तक कुछ पा नहीं सकेंगे। बाप समझाते हैं बच्छों को मनसावाचा कर्मना एक्यूरेट बनना है महनत है। दुनिया में यहां किसको भी पता नहीं कि तुम भारत को स्वर्ग बनाते हो। आगे चल कर समझेंगे, चहते भी हैं कि वन वर्ल्ड, वन राज्य, वन रिलीजन, वन भाशा हो, तुम समझा सकते हो, आज से पांच हजार वर्ष पहले एक राज्य, एक धरम था, जिसको स्वर्ग कहा जाता है, राम राज्य, रावन राज्य को भी कोई नहीं जानते, तुम भी नहीं जानते थे, अब तुम सवच बुद्धी बने हो, नमबरवार पुरशार्थ अनुसार, बाप बैठ तुमको समझाते हैं, तो जरूर बाप कीमत पर चलो, बाप कहते हैं पुरानी दुनिया में रहते, क मलफूल समान पवित्र रहो, मुझे याद भी करते रहो, बाप आत्माओं को समझाते हैं, आत्माओं को ही पढ़ाने आया हूँ, इन और्गन्स द्वारा, यह तो पुरानी चीची दुनिया चीची शरीर है, तुम ब्रहमन पूजा के लायक नहीं हो, गायन लायक हो, पर विश्यो को स्वर्ग बनाते हो, इसलिए तुम्हारा गायन है, पूजा नहीं हो सकती, गायन जरूर तुम ब्रहमनों का है, ना कि देवताओं का, बाप तुमको ही शुद्र से ब्रहमन बनाते हैं, देवताओं की आत्मा और शरीर दोनों पवित्र हैं, अब तुम्हारी यात्मा पवित्र होती जाती है, शरीर पवित्र नहीं है, अब तुम इश्यर कीमत पर भारत को स्वर्ग बना रहे हो, तुम भी स्वर्ग के लायक बन रहे हो, सतो प्रधान जरूर बनना है, सिर्फ तुम ब्रहमन ही हो, इसको बाप बैठ पढ़ाते हैं, ब्रहमनों का जाडवरिधी को पाता रहेगा, ब्रहमन जो पक्के बन जाएंगे, वही जाकर देवता बनेंगे, यहाँ नया जाड़ है, माया के तुफान भी लगते हैं, सत्युग में कोई तुफान नहीं लगेगा, यहाँ माया बाबा की याद में रहने नहीं देती है, हम जानते हैं, बाबा की याद से ही तमो परधान से सतो परधान बने हैं, सारा मदार है याद पर, भारत का प्राचीन योग भी मशुर है ना, विलायत वाले चाहते हैं, प्राचीन योगा कर कोई सिखाए, अब योग दो प्रकार का है, एक है हट योगी, दूसरे है राज योगी, तुम ह ओ राजयोगी, वहां तो बहुत दिन से चले आते हैं, राजयोग का अब तुमको पता पड़ा है, सन्यासी क्या जाने राजयोग से, बाप ने आकर बताया है, राजयोग मैं ही आकर सिखाता हूँ, क्रिशन तो सिखला न सके, यह भारत का ही प्राचिन योग है, सिर्फ गीता में मेरे बदले क्रिशन का नाम डाल दिया है, कितना फर्क हो गया है, शिव जयनती होती है, तो तुम्हारे बैकुंट की भी जयनती होती है, इसमें क्रिशन का राजय है, तुम जानते हो शिबाबा की जयनती है, तो गीता की भी जयनती है, बैकुंट की भी जयनती हो रही ह तुम पवेत्र बन जाएंगे, कल्प पहले मुआफिक स्थापना हो रही है, तो शिबाबा की ज्यंती, सो स्वर्ग की ज्यंती, बाबा ही आकर स्वर्ग की स्थापना करती हैं, अब बाब कहती हैं, मुझे याद करो, याद ना करने से माया कुछ ना कुछ विकरम करा देती है याद नहीं किया और लगी चमाट, याद में रहने से चमाट नहीं खाएंगे, यहाँ बॉक्सिंग होती है, तुम जानते हो हमारा दुश्मन कोई मनुश्य नहीं है, रावन दुश्मन है, शादी करने के बाद कुमार कुमारी भी पतित बढ़ने से एक दो के दुश्मन बन शादी में लाखों रुपे खर्च करते हैं, बाप कहते हैं शादी है बरबादी, अब पारलौकिक बाप ने ओर्डिनेंस निकाला है, कि बच्चे यहाँ काम महाशत्रू है, इन पर जीत पहनो और पवित्तरता की प्रतिग्या करो, कोई भी पतित ना बने, जनम जनमांतर तुम पतित बने हो इस विकार से, इसलिए काम महाशत्रू कहा जाता है, बाप तो बहुत अच्छे रीती समझाते हैं, तुमने 84 जनम कैसे लिए हैं, अब वापिस जाना है, तुमको तो बड़ा ही शुद एहंकार होना चाहिए, हम आत्माएं बाप कीमत पर चल भारत को बना रही हैं, हम ही फिर स्वर्ग में राज्य करेंगे, जितने महनत करेंगे उतना पद पाएंगे, चाहे राजा रानी बनो, चाहे प्रजा बनो, राजा रानी कैसे बनते हैं, वहा भी देख रहे हो, फॉलो फादर गाया जाता है, वहा अब की बात है, लौकिक संबंध के लिए नहीं कहा जाता है, यहा बाप मत देते हैं, मामे कम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे, तुम समझते हो, हम अच्छे मत पर चलते हैं, बहुतों की सेवा करते हैं, बच्छे बाप के पास आते हैं, तो शिबाबा भी रिफ्रेश करते हैं, तो यहा भी रिफ्रेश क यहां भी तो सीखते हैं शिबाबा कहते है मैं आता हूँ सवेरे को अच्छा फिर कोई मिलने आते है तो क्या यहां ब्रम्हा नहीं समझाएंगे ऐसे कहेंगे क्या कि बाबा आप आकर समझाओ मैं नहीं समझाओंगा। यहाँ बड़ी गुप्त गुय बाते हैं ना, मैं तो सबसे अच्छा समझा सकता हूँ, तुम ऐसे क्यों समझते हो कि शिर बाबा ही समझाते हैं, यहाँ नहीं समझाते होंगे, यहाँ भी जानते हो कल्प पहले इसने समझाया है, तब तो यहाँ पद पाया है, मम्मा भी समझ भी उच्पद पाती है वहां बाबा को सुक्ष्वतन में देखते हैं तो बच्चों को फॉलो करना है सरेंडर होते भी गरीब हैं सहुकार तो सरेंडर होना सकें गरीब ही कहते हैं बाबा यह सब कुछ आपका है शिबाबा तो दाता है वह कभी लेता नहीं बच्चों को कहते ह यह सब कुछ तुम्हारा है, अपने लिए महल यहां या वहां नहीं बनाता हूं, तुमको ही स्वर्ग का मालिक बनाता हूं, अब इन ग्यान रतनों से जोली भरनी हैं, मंदिर में जाकर कहते हैं जोली भर दो, प्रण्तु किस प्रकार की, किस चीज की जोली भर दो, अब जोल जोडी भरने वाली तो लक्ष्मी है जो पैसा देती है शिव के पास तो जाते नहीं कृषण के लिए कहते हैं कि गीता सुनाई परंतु क्रिशण के लिए नहीं जोली भर दो शंकर के पास जाकर कहते हैं समस्ते हैं शिव और शंकर एक हैं शंकर तो जोली खाली करने वाला है हमारी जोली तो कोई खाली नहीं कर सकता विनाश तो होना ही है गाया हुआ भी है रुद्र ज्यान यज्य से विनाश ज्वाला निकली प्रंतु ऐसे कोई समझते थोड़े ही हैं, तुम बच्चियों को ग्रिहस वैवहार में भी रहना है, धन्दा भी करना है, बाप हर एकी नबज देख राय देते हैं, क्योंकि बाप समझते हैं, मैं कहूं और कर न सकें, ऐसी राय ही क्यों दूं, नबज देखकर ही राय देते हैं, इनके पास तो आना करना चाहिए, अब क्या करें, बाप स्वर्ग में तो ले जाते हैं, तुम चानते हो, हम स्वर्गवासी तो बनने वाले हैं, अब हम नर्कवासी हैं, अब तुम ना नर्क में हो, ना स्वर्ग में हो, जो जो ब्रहमन बनते हैं, उनका लंगर इस चीची दुनिया से किनारा अब छोड़ रुके हो कोई ब्रहमनती खा जा रहा है कोई याद की यात्रा में कम कोई हाथ छोड़ देते हैं कोई गुटका खाकर डूम मरते हैं अर्थात फिर कल्युग में चले जाते हैं तुम जानते हो खिवया अब हमको ले जा रहे हैं वह यात्रा तो अनेक प्रकार की है, तुम्हारी यात्रा एक ही है, यह बिलकुल ही न्यारी यात्रा है, हाँ तुफान आते हैं जो याद को तोड़ देते हैं, इस याद की यात्रा को अच्छी रिती पका करो, मेहनत करो, तुम करम योगी हो, जितना हो सके हतकार डे, दिल या आधा कल्ब से तुम आशिक बन माशुक को याद करते आए हो। बाबा हमको यहां बहुत दुख है। अब हमको सुखधाम का मालिक बनाओ। याद की यात्रा में रहेंगे तो तुम्हारे पाप खलास हो जाएंगे। तुमने ही स्वर्ग का वर्सा पाया था अब गवाया भारत स्वर्ग था तब कहते हैं प्राचीन भारत, भारत को बहुत मान देते हैं, सबसे बड़ा भी है, सबसे पुराना भी है, यहां तो तुम जानते हो विनाश सामने खड़ा है, जो अच्छी रिती समझते हैं, उन्हों के अंदर में बहुत खुशी रहती है, प्रदर्शन में कितने आते हैं एहम्दाबाद में देखो कितने सादू संतादी हर प्रकार के आए कहते हैं तुम तो सत्य कहती हो प्रंतु हमको बाप से वर्सा लेना है यहाँ थोड़े ही बुध्धी में बैड़ता है यहां से बाहर निकले खलास अभी तुम जानते हो कि बाप हम को स्वर्ग में ले जाते हैं वहा ना कर्ब जेल ना वहा जेल होगी फिर कभी जेल का मुह देखने को नहीं मिलेगा दोनों जेल नहीं रहेंगी यहां यहां सब है माया का पाम्प आजकर हर एक बात क्विक होती है मौत भी क्विक होती रहती है सत्यूग में ऐसे कोई उपद्रव होते ही नहीं है यहां मौत भी जल्दी तो दुख भी बहुत होंगे सब खलास हो जाएंगे सारी धरती नई हो जाएगी सत्यूग में देवी देवताओं की राजधानी थी सो चरूर फिर होगी आगे चल देखना क्या होता है बहुत भ्यंकर सीन है तुम बच्चों ने साक्षातकार किया है बच्चों के लिए मुख्य है याद की यात्रा यहा है श्वर्ती कला की यात्रा अच्छा मीठे मीठे सिकील धे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मार्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मार्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार नमबर एक सदा इसी समरीती में रहना है कि हम ब्रहमन हैं हम ब्रहमनों को ही भगवान पढ़ाते हैं हम अभी ब्रहमन सोदेवता बन रहे हैं नमबर दो ज्यान रतनों से अपनी जोली भलकरदान करना है इस कल्योगी पतित दुनिया का किनारा छोड़ देना है माया के तुफानों से टरना नहीं है वर्दान पावरफुल स्थीती द्वारा रचना की सर्वाकर्षनों से दूर रहने वाले मास्टर रचईता भव जब मास्टर रचईता मास्टर नौलेचफुल की पावरफुल स्थीती वानशे में सित रहेंगे तब रचना की सर्वाकर्षनों से परे रह सकेंगे क्यूंकि अभी रचना और भी भिन भिन रंग धंग रूप रचेगी इसलिए अभी बचपन की भूले, अलबेलेपन की भूले, आलस्य की भूले, बेपरवाही की भूले जो रही हुई है उन्हें भूलकर अपने पावरफुल शक्ती स्वरूप, शस्त्रधारी स्वरूप, सदा जागती च्योती स्वरूप को प्रत्यक्ष करो तब कहेंगे मास्टर रचेता श्लोगन मन की स्थीती में ऐसा हाड बनो जो कोई भी परिसीती उसे पिघला न दे मन की स्थीती में ऐसा हाड बनो जो कोई भी परिसीती उसे पिघला न दे शुक्रिया बाबा, शुक्रिया